तो फाइनली ढूंड इलिया आपने हां मुझे अमीद थी ढूंड लोगे तो आज कि इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं क्लास शीक्स्त मैत चैप्टर शीक्स इंटीजर्स का इंट्रोडक्शन मेरा नाम विजे आप देख रहे हैं सीचल क्लास जो लिए शुरू करते ह हैं इंटीजर्स से इंटीजर्स शुरू करने से पहले मैं आपको दो टाइप के नंबर सोर बता देता हूं पहला था हमारे पास नैचुरल नंबर Natural numbers कौन से number होंगे वो number जो एक से start हो यानि कि अगर पूछा जाए कि पहला natural number क्या होगा मारे पास तो वो होगा one उसके बाद two, three and so on तो ये क्या होगे मारे पास natural numbers Natural number के बाद second topic आजा मारे पास whole number Whole numbers कौन से number होंगे वो number जो zero से start हो यानि कि पहला whole number क्या होगा जीरो फिर one, two, three तो इस तरह से whole number सुरू होते है तो पहला whole number हमारे पास zero फिर one, फिर two, three and so on अब मैंने आपको ये क्यों बताया कि natural number और whole number क्या होते है क्योंकि जो integer है वो natural number और whole number पर इनके अगर हम साइन को उल्टे कर दे तो जो दोनों टाइप के number आएंगे हमारे पास वो कहला आएंगे integer कैसे देखो whole number क्या होंगे जीरो से one, two, three, son तो integers क्या होंगे फिर हमारे पास अगर हम इनका साइन उल्टा कर दे यानि कि यहाँ पे plus one है तो क्या आएगा minus one यानि कि zero, one, two, three, son और यहाँ पे minus one, minus two, minus three and son तो integers क्या होंगे मारे पास अगर हम whole numbers के जो साइन है उनको उल्टा कर दे तो whole number प्लस उनके opposite sign टोटल जो set बनेगा एक हमारे पास वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा integers अब आपको पता चल गया कि integer क्या होगे अब देखते हैं इसकी representation कैसे होगी number line पे तो देखो number line zero से शुरू होती है यानि कि यहाँ पे zero ले जते बीच में इस तरफ भी हमारे पास इस तरफ क्या होगा positive और left and side की तरफ क्या होगा negative तो यहाँ पे plus one, plus two, plus three, plus four और यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four तो इस तरह से हम represent कर सकते हैं माल लिजी हमें represent करना है minus one तो minus one यहाँ पे है तो इसके ओपर एक arrow लगा देते हैं इस तरह से यानि कि यह मारे पास क्या है minus one, अगर हमें minus four represent करना है तो इस तरह से इसके उपर arrow लगा देंगे तो हमें पताते हैं कि integer कहाँ पे है, इस point पे अब यह तो हो गई इसकी representation integers की अब next topic आता है, ordering कैसे करेंगे integers की कि कौन साइंटीजर बड़ा है, कौन साइंटीजर छोटा है, ओ देख लेते हैं देखो, positive side तो आपको पता ही है कि positive 4 बड़ा है, positive 3 से positive 5 बड़ा है, positive 1 से, 2 से, 3 से, यह तो पता ही है आपको लेकिन negative side में क्या होगा, जो 0 के नजदीक होगा, यानि कि the number which is closer to 0 is biggest among the given numbers, यानि कि अगर आपको सारे negative number दी होगा है, तो जो 0 के क्रीब होगा, नजदीक होगा, वो क्या कहलाएगा, वो उन में सबसे बड़ा कहलाएगा, जैसे, जैसे आपको बताना है क्या, कि minus 3 और minus 4 में से कौन सा number बड़ा बताओ, minus 3 क्या, 0 के close, minus 4 के comparison में, तो minus 3 क्या होगा, बड़ा होगा, minus 4 से, तो इन में बड़ा क्यों सा होगा, bigger, minus 3, और smaller क्या इन में, minus 4, इसके लिए एक sign भी represent करते हैं, कैसे, देखो, एक sign होता है ये, और एक sign ये, ये क्या होता है, greater than, यानि कि minus 3 क्या हमारे पास, greater है, minus 4 से, और यहाँ पर क्या होता है, less than, तो minus 4 क्या है, कम है, minus 3 से, यानि कि जो उन सा number बड़ा होगा, उसकी तरफ क्या होगी, कि इस, जो कर्व, इसकी opening, खुलेगी, यानि कि इस कर्व की opening इस तरफ है, तो यानि कि ये number बड़ा है, इस कर्व की opening इस तरफ है, तो ये number क्या है, बड़ा, तो ये था ordering और sign, अब देखते हैं, कि जो number line है, integers की, उस पर हम कैसे कर सकते हैं, subtraction और addition को, सबसे पहले, example लेते हैं, subtraction का, तो देखो, subtraction में हमारे पास क्या होगा, मान लेते हैं, example के लिए, minus 3 में से हमें subtract करना है, minus 4, तो minus 3, minus minus क्या हो जाता है हमारे पास, plus, तो ये कहा जाएगा, plus 4, तो पहले minus 3 लेते हैं, minus 3 कहाँ पे हैं, यहाँ पे, इसमें से हमें 4 step move करने है, positive side, plus है, यानि की right and side की तरफ move करने है, तो one step, two step, three step, और four step, तो हम कहाँ पहुँच गए देखो, थरी से हम गए two पे, two से गए one पे, one से zero पे और zero से one पे, यानि कि हम total कितने step चले, four step, four step में minus 3 से कहाँ पहुच गए, one पे, तो यानि की one क्या दाएगा इसका answer, इसी तरह से हम और example ले सकते हैं, अब देखते हैं addition का, कि addition को हम कैसे represent करेंगे number line पे, मान लेते हैं, same question हमारे पास, minus 3, plus minus 4, तो minus 3 से में, plus करना है minus 4 को, तो यानि की basic के लिए मैं क्या करना है, minus 3 में से minus 4 सब्ट्रेक्ट करने है, minus 3 और minus 4, minus 7, तो यानि की minus 3 है हमारे पास, इससे में 4 step चलने हैं, left की तरफ, यानि की minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, तो minus 3 से 4 पे, 4 से 5, 5 से 6, 6 से 7, तो हम कहां पहुँँ जाएंगे, minus 7 पे, या फिर इसको ऐसे represent कर सकते हैं, तो यहां पे मैं पता चल गया कि हम सब्ट्रेक्शन कैसे कर सकते हैं, जैसे normal subtraction करते हैं, वैसे ही होगी, बस आपको sign का ध्यान रखना है कि minus 3 और minus minus पलस हो जाएगा तो इस तरह से, और फिर addition, addition भी simple है, जैसे हम normally addition करते हैं, वैसे ही है, तो आपको पता चल गया कि integer क्या होते हैं, उनको हम order में कैसे arrange कर सकते हैं, सब्ट्रेक्शन कैसे कर सकते हैं, नमबर लाइन पे और addition कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर ड्रेंट करते हैं, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे नहीं हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना,